नमस्कार फ्रेंड्स, vegetarian food stand में आपका स्वागत है। तो देखिए आज फिर से हम एक नई recipe टेस्टी सी लेके आए हैं जो खाने में बड़ी मज़ेदार लगती है। बच्चे इसे बड़े शौक़ से खाएंगे और बल्कि मांग मांग के खाएंगे, कहेंगे मम्मी अब यही बनाओ रोज़। तो देखिए अब हम इसे बनाना शुरू करेंगे। फ्रेंड्स इससे पहले मैं शुरू करूं, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और कमेंट भी करिए। तो देखिए अब हम बनाना इसे शुरू करते हैं। इसके लिए देखिए मैंने क्या लिया है, ये चीज़ है, बटर है, ओरिगेनो है और चिली फ्लेक्स और लहसुन। ये काफ़ी सारा लहसुन है, इसको मैं छील के और इसे बारीक बारीक कट कर लूँगी। ये देखिए मैं इसे छील रही हूँ और इसे मैंने बारीक बारीक से इस तरह से कट कर लिया। देखिए सारा मैंने कट कर लिया है। ये वैसे तो मेरी बेटी बना रही है तो कुछ चीज़ में मैं उसकी हेल्प कर रही हूँ। तो देखिए गैस पे रख दिया पैन, उसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और उसे गर्म होने देंगे। जैसे ही गर्म होगा इसमें लहसुन की कलियाँ डाल देंगे और उसे हल्का सा ब्राउन होने देंगे। ये देखिए अब जैसे ब्राउन हो जाएगा गैस कर देंगे बंद और इसे हम अलग निकाल लेंगे। ये देखिए अब ये हो गया, मैं इसे निकाल लेती हूँ। अब हमें इसे ना कूटना है या पीसना, अगर आप कूटना चाहें तो कूटना कूट सकते हैं या मिक्सी में पीसना चाहें मिक्सी में मिला के मिक्स कर सकते हैं। तो मैंने ले लिया बटर। बटर आप क्या करें नॉर्मल टेम्परेचर का लीजिए, फ्रिज का होगा ना तो वो थोड़ा दिक्कत करेगा मैश होने में, नॉर्मल होगा तो जल्दी हो जाएगा। देखिए मैंने, मेरी बेटी बना रही है, ये कर रही है, तो उसने मैश कर लिया है। तो बोली मम्मी मेरे से कूटेगा नहीं है, आप कूट दो। तो मैंने इसको इस छोटी सी अदरक कूटने वाली में लहसुन डाल के इसको कूट दिया। ये देखिए, ये देखिए कूट गया है। ये देखिए अब एक जिस बाउल में हमने ये उसने कूटा वो मिलाया था ना बटर, उसी में इसने डाल दिया ये लहसुन। ये देखिए उसको अच्छी तरह से बटर के साथ मिला रही है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी ये ओरिगेनो और चिली फ्लेक्स। ये देखिए इसे भी मिला लीजिए, आप चाहे तो काली मिर्च भी डाल सकते हैं थोड़ी सी। ये देखिए इस पर से थोड़ा लग गया तो अच्छी तरह साफ़ कर रही है कि वेस्ट ना जाए कुछ भी। ये देखिए इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया सब चीज़ों को। आप इसमें नमक डालना चाहें डाल सकते हैं थोड़ा सा, वैसे तो चीज़ में भी नमक होता है और बटर में भी नमक ही होता है, सोल्ट ही होता है थोड़ा, तो इसलिए मैंने नमक नहीं डाला है। अब इसमें डाल दिया धनिया। अब इस धनिया को भी बिल्कुल बारीक कट लिया और इसमें मिला लीजिए अच्छी तरह से। ये देखिए ये मेरा धनिया भी इसमें मैं मिला दिया इसने। अब ले लिया ब्रेड की स्लाइस। अब ब्रेड की स्लाइस पे ना आप चाहें तो पाव हो पाव ले सकते हैं, बन हो तो बन ले लीजिए, उस पर बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि ब्रेड ही हो। इस पर पतला पतला इसे फैला लीजिए इस मिक्सचर को आप, बटर वाले को। ये देखिए ये सारा फैला लिया उसने, ये देखिए बटर लगा लिया है। इस पर डाल रहे हैं चीज़, ये ग्रेट करके पहले से ही रखा हुआ था। चीज़ को इसके ऊपर डाल दें। आप चाहें तो इसे अवन में भी बेक कर सकते हैं थोड़ा सा, या फिर तवे पर। तो मैं तवे पे करूँगी इसे। तो देखिए तवा जैसे ही हल्का सा गर्म होगा, हल्का सा, मैं इसमें कुछ नहीं लगाऊंगी ताकि नीचे से थोड़ा क्रिस्पी हो जाए। और इसे तवे पे रख के इसे ढक देंगे ताकि चीज़ थोड़ा मेल्ट हो जाए। तीन से चार मिनट में ही ये मेल्ट हो जाएगा। ये देखिए थोड़ा थोड़ा आप देख रहे होंगे मेल्ट हो रहा है, ये देखिए। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ, ये देखिए मेल्ट हो गया है। तो इसी तरह से सारे सेक लिए हैं। अब ना ये है चिली ऑयल, ये देखिए थोड़ा सा ऊपर से ये डाल दीजिए। वाह, और खाने में इतना गजब लगेगा। और देखिए कितने आसानी से इसके पीसेस कट रहे हैं, बड़ा क्रंची है ये नीचे से। और ये देखिए, अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ होगा तो और ज़्यादा अच्छा है। मेरे पास मोज़रेला चीज़ नहीं है तो मैंने जो घर में नॉर्मल होता है चीज़ हम लेके आते हैं, ये वो वाला है। और ये देखिए मेरे बढ़िया से तैयार हो गया है garlic Bread आसानी से। तो फ्रेंड्स आप भी इसी तरह से बना सकते हैं। आपका मन कर रहा हो कुछ अलग खाने का और यूँ सोचते हैं कैसे बनेगा कैसे बनेगा, पर ज़्यादा मुश्किल है। देखिए कितना ईजी है ना, घर में ही बना लिया हमने और मुश्किल से पाँच से छः मिनट लगते हैं इसको बनाने में। तो आप भी इस तरह से बना सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए, और खाने में तो इतना गजब लग रहा था, टेस्ट इसका इतना अच्छा लग रहा था, बहुत ही अच्छा। तो फ्रेंड्स आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा।